नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं Mukesh Jani. मेरी चैनल पे आप सभी भाई बहनों का हार्दिक स्वागत करता हूं। सभी के लिए शुभकामना, शुभेच्छा। भगवान भोलेनाथ आप सभी की मनोकामना पूरी करें। दोस्तों, आपने कई बार देखा होगा कि जब गमले में तुलसी जी का पौधा सूख जाता है, हमारे घर में या तो आपकी सोसाइटी में आपने कई बार देखा होगा कि गमले में जब तुलसी जी का पौधा सूख जाता है, एक दो साल में वो पौधा सूख ही जाता है, तो हम तुलसी जी के सूखे हुए ये पौधे को या तो जल में प्रवाहित कर देते हैं या तो कोई मंदिर में जाके छोड़ देते हैं या कोई बड़े वृक्ष के नीचे, कोई कोई लोग तो कचरे में डाल देते हैं। दोस्तों, अगर आपके घर में आपके गमले में कोई पौधा सूख जाए तो उसको गमले में से निकाल लीजिए, अपने घर में रखें। दोस्तों, अगर कहीं से भी आपको सूखा हुआ तुलसी का पौधा मिल जाता है, लकड़ी मिल जाती है, ऐसा तुलसी का पौधा सूखा हुआ मिल जाता है, तो आप उनको घर ले आए। दोस्तों, ये तुलसी का पौधा आप बाहर से घर लाते हैं, कहीं से भी आपको मिल जाए, मंदिर से मिल जाए, कोई वृक्ष के नीचे से मिल जाए, कोई तालाब नदी में से मिल जाए, इसे घर ले आए। आप एक स्थायी और पवित्र लक्ष्मी को आपके घर ला रहे हैं, इतना याद रखना दोस्तों। दोस्तों, आज आपके साथ ये सूखी हुई तुलसी के पौधे का दो उपाय शेयर करता हूँ। दोस्तों, कोई भी दिन, कोई भी समय पे, शुक्ल पक्ष हो कृष्ण पक्ष हो, कभी भी आप ये उपाय कर सकते हैं। अगर आपको ऐसा तुलसी का पौधा मिल गया कहीं से भी, या तो आपके गमले में सूख गया पौधा, तो आप इसको शुद्ध जल में अच्छी तरह से धो लें। बाद में इसे धूप में सूख जाने दीजिए। अगर धूप नहीं है तो आपके घर में ही कहीं रखें, दो तीन दिन में एकदम सूख जाएगा।
दोस्तों, उपाय बताने से पहले आप सभी से मेरा नम्र निवेदन है कि आप वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहेंगे, उपाय को ठीक से समझेंगे। दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास वाली बेल अवश्य दबाए ताकि मेरे आने वाले हर एक वीडियोस आप तक पहुंचते रहे। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो के लिए लाइक अवश्य करें। कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा लिखना ना भूले, जय श्री कृष्णा अवश्य लिखे। दोस्तों, अगर ऐसा सूखा हुआ पौधा आपको मिल जाता है या तो आपके गमले में, आपके गार्डन में तुलसी जी का पौधा सूख गया है तो अच्छी तरह से साफ कर ले, उसको जल से सूख जाने दीजिए। बाद में इसके ये आसानी से टूट जाता है, आसानी से ये टूट जाता है। इसको तोड़ के आप इनका पाउडर बना लीजिए, कूट के या तो मिक्सचर में आप इनका पाउडर बना लीजिए। दोस्तों, तुलसी जी पवित्र है, तुलसी का पौधा पवित्र है, पूजनीय है, हम पूजा करते हैं उनकी, मगर उनमें अनेक औषधीय गुण भरा हुआ है। दोस्तों, इसका उपाय करने से अगर आपको सफलता नहीं मिलती है, आपके कोई काम रुके हुए पड़े हैं, आपके काम में बाधाएं आ रही है, काम में सफलता नहीं मिलती है, बाधाएं आ रही है, तो सभी बाधाएं दूर हो जाएगी यह उपाय कर लेने से। इसको पीस के पाउडर कर दीजिए आप, छोटी डिब्बी में भर के रख दीजिए। हर दिन सुबह स्नान करने के बाद, दोस्तों दो उपाय है। हर दिन सुबह स्नान करने बाद थोड़ा शहद लीजिए अपनी छोटी वाली उंगली में, शहद, मध, जो मधुमक्खी इकट्ठा करती है वो वाला मध, शहद, थोड़ा शहद लीजिए। अब वो पाउडर जिस डिब्बी में रखा है उसमें ये उंगली आप डाल दीजिए। जितना भी पाउडर आए अपने मुंह में रख दीजिए, एक घूंट पानी का पी लीजिए। ये सुबह सुबह आप प्रयोग करेंगे और हर दिन करेंगे। अब ये पाउडर जो आपने बना के रखा है वो पाउडर में आप थोड़ी हल्दी मिलाइए, एक चम्मच में थोड़ा पाउडर लेके, थोड़ा चुटकी भर पाउडर लेना है, एक चम्मच में चुटकी भर हल्दी लेनी है, शुद्ध जल अंदर मिलाए और दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करके आप पेस्ट बना लीजिए। अपनी ये अनामिका उंगली से उसमें से यहाँ ललाट में नहीं, दो ब्रह्मर के बीच में यहाँ इसका तिलक करें। दोस्तों, ये प्रयोग आप हर दिन करें, मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपकी सफलता को, आपकी उन्नति को दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। दोस्तों, जीवन की जो भी समस्या है, जो भी बाधा है, वो अवश्य दूर हो जाएगी। बस दोस्तों, आज इतना ही। वीडियो के अंत तक आप सभी मेरे साथ बने रहे। आप सभी का शुक्रिया, धन्यवाद। वंदे मातरम।